हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस youtube Channel पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Coal India Limited की वैकेंसी अपडेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Coal India Limited की तरफ से एक बड़ी खबर निकल करके आ रही है कि अभी जो है एक हज़ार सात सौ चौंसठ कामगारों के लिए अफसर बनने का मौका आ गया है। यानी कि जो Coal India Limited में काम करते हैं ई वन और ई टू कैटेगरी में उनके प्रमोशन की डेट आ चुकी है। तो इसको लेकर के एक बड़ी खबर आई है, हम उसी टॉपिक पर बात करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों को बड़ी इन्फॉर्मेशन दे दें कि दोस्तों, अगर आप लोग डी जी एम एस का सर्टिफिकेट के लिए एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें फर्स्ट क्लास है, सेकंड क्लास है, माइनिंग मेट है, फोरमैन है, ओवरमैन है, सरदार है, गैस टेस्टिंग है, यानी कि किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हमारे पास नोट्स उपलब्ध है। इसके अलावा हमारे पास आप लोगों के लिए कोचिंग भी मिल जाएगी, live classes, recording video, mining notes सभी कुछ अवेलेबल है। तो कांटेक्ट ज़रूर करें, नंबर आपके सामने स्क्रीन पर है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन जारी हुआ है एक अगस्त दो हज़ार तेईस को। इसमें जो है Coal India Limited, जो कि एक महारत्न कंपनी है, इनके तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसमें जो फॉर्म भरने की स्टार्टिंग डेट है वो चार अगस्त दो हज़ार तेईस है, यानी कि आज से फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें जो है ई वन और ई टू कैटेगरी में आपका प्रमोशन होगा। प्रमोशन के लिए जो है ये वैकेंसी निकाली गई है, सत्रह सौ चौंसठ सीटों पर वैकेंसी है। इसमें आप देख सकते हैं कि इसका जो कट ऑफ डेट है क्वालिफिकेशन एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, ये तीस सितंबर को आएगा। इसमें चार अगस्त दो हज़ार तेईस से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे और दो सितंबर दो हज़ार तेईस तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसमें electrical, mechanical, excavation, finance, personnel, material management, system, public relation, civil, electronics and communication, इसके अलावा environment, Hindi, legal, marketing, secretarial, security, company secretary सभी के लिए जो है अपना वैकेंसी है। ये इंटरनल रिक्वायरमेंट है, इसमें बाहर से कोई अप्लाई नहीं कर सकता है। इसमें जो है ई वन और ई टू कैटेगरी में आपका प्रमोशन मिलेगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की हम बात करें, जैसे कि इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल है, इंजीनियर है, तो उसके लिए जो है अपने टेंथ पास है, सात साल का एक्सपीरियंस है, तो वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। इसमें आप लोगों का जो है डायरेक्टली एक एग्ज़ाम होगा, इसके बाद जो है इसमें आपका प्रमोशन हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें एग्ज़ाम के माध्यम से प्रमोशन होगा। इसमें फाइनेंस का आप देख सकते हैं कि आपका जो है तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, अकाउंटेंट का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। हिंदी के लिए भी है, एम ए होना चाहिए हिंदी में। जी हाँ दोस्तों, सेकंड क्लास अगर आपने क्लियर किया है एम ए से, तो आप लोगों को दस साल का एक्सपीरियंस के बाद फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लीगल के लिए इसमें लॉ का ग्रेजुएशन मांगा है।
अगर हम बात करें सीट की तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए तेरह सौ छाछठ सीट है। इसके अलावा जो है एससी कैटेगरी के लिए है दो सौ पचपन और एसटी कैटेगरी के लिए इसमें एक सौ तिरालीस है। इस प्रकार से टोटली हम बात करें तो इसमें जो है लगभग सत्रह सौ चौंसठ सीटों पर रिक्वायरमेंट है। अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से है। आप जिस भी कैटेगरी में काम करते हैं आप जो है अपना पढ़ सकते हैं और इसमें देख सकते हैं। फॉर्म को अप्लाई ज़रूर कीजिए। इसमें जो है तीस सितंबर को आपका जो है डेट और कट ऑफ लिस्ट आ जाएगी कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। फॉर्म को अप्लाई करने की डेट है वह है चार अगस्त 2023 से 2 सितंबर 2023 तक, यानी कि लगभग पूरा महीना है। आप फॉर्म को अप्लाई ज़रूर करें। आप लोग देख सकते हैं कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। आप जिस भी कैटेगरी से हैं उसी फॉर्म को अप्लाई कीजिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग Coal India Limited में काम करते हैं तो आप लोगों के पास एक अच्छा मौका है प्रमोशन पाने का। इसके लिए अगर आप लोग फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, आप लोग गूगल में सर्च करिए W W W dot coal India dot in. वहाँ पर डिपार्टमेंटल रिक्वायरमेंट का ऑप्शन है, वहाँ पर जो है प्रमोशन सिलेक्शन का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर जा कर के फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, फॉर्म को अप्लाई ज़रूर कीजिए। दो सितंबर लास्ट डेट रखी गई है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you friends.